हेलो गाईज कैसे आप लोग जैसे मैंने मैट्स के नोट्स आपको प्रवाइड कराये थे मेरे टेलिग्राम चैनल पर और कई हजारों लोगों ने उसको more than 50,000 लोगों ने डाउनलोड किये और नोट्स को और आपको काफी help मिलेगी I am sure about it क्योंकि आपको पता चलाओगा कि आ आपको मैं शेयर करूँ लेकिन मैंने इंग्लिस में grammar के notes नहीं बनाये थे मैंने ये वीडियो में भी mention करा था आपको मैंने इंग्लिस में notes उन चीजों के बनाये जो मेरे को एक या दो रिविजन के बाद भी confusing words लगते थे vocabulary के words जो थे वो चाहिए synonym हो, internum हो, one word substitution हो, idiom phrases हो जो मैंने दो रिविजन के बाद भी मुझे books में याद नहीं हुए, तो उन vocabulary के words की मैंने notes बना रखा है, और वो multiple sources है, जैसे SP Buxy के जो मुझे याद नहीं हुए, उनको लिख रखा है, उसके बाद MB Publications की book में से कुछ मुझे याद नहीं हुए, उनको लिख रखा है, जो previous PDF मैंने बना रखी है, जो मैं आपको भी बताया था कि previous year की PDF जैसे 2017 तक मैंने टेलिग्राम चैनल पर डाल रखा है, उन में से अगर मुझे कुछ याद नहीं हुआ, तो वो भी मैंने वहां भी लिख रखा है, around 60 pages आपको मिलेंगे, 30 pages मतलब total two sites 60 pages होंगे, और ये notes मेरे वाल पे top educators जो unacademy के हैं, वो English पढ़ाते हैं, चाहिए वो CGL हो, CHSL हो, चाहिए बैंक के exam हो, चाहिए CP हो, प्लेम्स, मैंस दोनों को cover करके English के proper batches वहां पे चलते हैं, अगर top educators के मैं बात करूँ unacademy के तो वो है बर्खा अगरवाल में, आमन वसिस्चर, राने सिंग में, पढ teachers से पढ़ सकते हैं, कोई सा भी topic किसी भी teacher से पढ़ सकते हैं, कोई से भी batch में आप जो teachers पढ़ा रहे हैं, जिससे SSC का आपने subscription लिया, तो उसमें जितने भी teachers पढ़ा रहे हैं, उनमें से किसी भी teacher से आप पढ़ सकते हैं, और ध्यान रहे हैं कि आप जब subscription ले रहे हो इसका तो आप मेरा coupon code Mr.TrueTales यूज़ करें जिससे आपको 10% discount मिलेगा अब मैं notes के बात करूँ तो इसमें आपको English की vocabulary मिलेगी जिसमें idiom phrases आगे, synonym आगे, internums आगे, one word substitution आगे और multiple sources से आए हैं जिसे मैंने पहले भी बता है multiple sources है जहां से मैंने prepare किया था जिसे MB publication से मैंने word on word substitution पढ़ा मान लो उसमें कुछ दो revision के बाद में वो जो कुछ difficult word लगे जिसको हम गौला करते हैं किताब में या टिक माग करते हैं कि यह वाला word मुझे याद नहीं वाए तो वैसे हाली चीजों को मैं एक अलग से page में लिख के रखता था ताकि जब exam के 10 या 15 दिन बचें तो उस time उन चीजों को ज़्यादा revise करो जो आपको याद नहीं हुई है ज़्यादा confusion लगती है क्योंकि कुछ vocabulary ऐसी होती है जो first reading और second reading में हमें याद हो जाती है लेकिन exam के time हमें उन चीजों को दुबारा पढ़ने के बजाए उन चीजों पर ज़्यादा focus करना पड़ेगा जो हमें याद होने में difficult लग रही है तो उन चीजों को हम ज़्यादा ज़्यादा देखेंगे तो कैसे देखेंगे हम same book में tick mark पे जाजा के देखेंगे तो हमारा थोड़ time waste होगा इसके बजाए उनको अलग लिख लो तो मैंने क्या करा एक white pages में सबको लिख रहा है और sources का नाम लिख रहा है हर page के उपर कि यह page के difficult word की sources उठाए हुए है कितने revision कर रहे हैं इनको दुबारा revise करना या नहीं करना इस चीज़ें में अपने level पर लिखके रखता था और मैं suggest करता हूँ कि जो भी बच्चा prepare कर रहा है यह चीज़ें वो लेके चले एक प्रोपर strategy फोलो करके चले तब यह exam first day में crack होता है आप simply flow के साथ जाओगे तो definitely आपका score कहिने के अच्छा नहीं हो पाएगा आपको plan करके चलना पड़ेगा इसलिए मैं हर इसाब से हिंदी में उसका translation भी लिख रहा है कोई word है वह इंग्लिस में आद हो रहा है तो इंग्लिस में लिख रहा है और उसके हिंदी words भी मैंने साथ में लिख रहा है यह notes टेलिग्राम चैनल पर अवैलेबल है आप जाकर डाउनलोड कर सकते हैं फिडियो of cost है कोई charges नह को मिलेंगे वह complete notes है मैंने पूरी preparation में थोड़े से English के और complete notes मैस के बनाये तो आप notes जो मैस के notes हो complete वहां से डाउनलोड कर सकते हैं बहुत अच्छे notes मैंने बनाए हुए है इतना है इस वीडियो में मैंने मेरी तरफ से जो हो सकता है आपको चीजे में assistant provide कर रहा हूं आपने अगर जी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब करके इस चैनल को support कर सकते हैं this is all in this video thank you guys thanks